और बड़ी कबर लेबनान से आ रही है हिजबुल्ला चीफ हसन नस्रल्ला ने इसराइल को अनजाम भुगतने की धंपि दे दिये है हिजबुल्ला ने इसरेल के खिलाफ 60 से ज़्यादा गोले दाग दिये है हमांज के डेपीटि चीफ अरूरी के मारे ज़ाने के बाद नस्रल जिसको लेकर बड़ी खबर मिल रही है हिजबुल्ला चीफ हसन नस्रल्ला ने इस्रेल के खिलाफ आक्शन लेने की बात कही और इसे देखते हुए हिजबुल्ला के लड़ाके यी बहुत जादा डरे हुए हैं इन लोगों को डर है कि अरूरी को जिस तरह से इस्रेल ने पॉक लाया हुआ है हसन नस्रल्ला दरा हुआ है लेबनान का हिजबुल्ला संगठन नस्रल्ला को मार डालेगा इस्रेल हसन नस्रल्ला इस्रेल का दुश्मन नमबर दू हिजबुल्ला का चीफ इस्रेल के खिलाफ नस्रल्ला ने हमले का ताजा ओर्डर जारी किया है इस ओर्डर के बाद हिजबुल्ला के लड़ाकों ने इस्रेल पर साठ रॉकेट दागे हैं पर लाल अला दाहियति जनूबियती लिगए लिगए हुसन नसरला जिस तरह से आक्शन में है उसे देख कर लगता है कि इस्रेल ने नमबर टू टार्गेट सेट कर दिया है हमास का खात्मा करते करते इस्रेल लिबनान में हेजबुला के लड़ाकों को चुन चुन कर मारने बाला है नसरल्ला खुलम खुला इस्रेल की ताकत को चैलेंज कर रहा है बदला लेने की धमकी दे रहा है जी बदला उस हमास के नेता के मारे जाने की जो लेबनान में छिप कर बैठा था इस्रेल की सेना ने हमास के इस लीडर की तलाश की और मिलते ही बेरूत में मौत की नीन सुलादिया आपको आगे दिखाएंगे कि हेजबुला संगठन ने इसरेल की गुरूद से बचने के लिए कौन सी प्लैनिंग की है लेकिन उससे पहले ये जानना बहुत जरूरी है कि जब नसर अल्ला ने कहा कि इसरेल को छोड़ेंगे नहीं तो इसरेल ने क्या प्रतिक्रिया दी है जवाब में इसरेल ने कहा है कि हमले में हमास के उप्रमुख की मौत लिबनान पर हमला नहीं था हमास के नत्रितों के खिलाफ की गई एक सर्जिकल श्ट्राइक में सालेह अल-अरूरी की मौत हो गए 2006 के बाद ये पहली बार है जब इस्रेयल की फौज लिबनान में घुसी और अरूरी को मार डाला हसन नसरल्ला के बारे में आप जानेंगे तो आपको अंदाजा लगाने में मुश्किल नहीं होगी कि अब नसरल्ला का अगला कदम कितना खून बहाने वाला होगा यानि लाएकर मताब़ अले तजावज अलए तजावज अलए तजावज अलए तजावज अलए नफस तरीक नफस अलकदीए साले अल-अरूरी हमास के टॉप कमांडरों में एक था और इस्रेयली सेना के हिट लिस्ट में शामिल था 57 वर्षिय अरूरी लेबनान में निर्वासन की जिन्दगी बिता रहा था इस्रेयली सेना को काफी दिनों से इसकी तलाश थी अरूरी बिछले चार वर्षों से आईडियाप के निशाने पर था मौका मिलते ही अरूरी को इस्रेयली सेना ने मार डाला कहा जा रहा है कि अरूरी इस्रैल के डून हमले में मारा गया अरूरी हमास और हिजबुला के बीच एक कड़ी था अरूरी के संपर्क सूत्रों के चलते ही हिजबुला उसका खुल कर समर्थन करता रहा लेकिन इस्रैल ने नस्रला के सबसे करीबियों में से एक कुमार उसे बहुत बड़ा जट्का दे दिया है लिहाज़ा नस्रला बदले की आग में जल रहा है इस्रैल के भय से नस्रला बाहर सारवजनिक रूप से नहीं देखता लेकिन उसके बारे में जो जानकारी है वो ये है कि हसन नसरल्ला एक शिया आलिम मतलब धार्मिक विद्वान है जो लेबनान में हेजबॉल्ला ग्रुप के प्रमुक है इस प्रमुक को इस समय लेबनान के सबसे एहम राजनितिक दलों में गिना जाता है जिसकी अपनी सशस्त्र विंग भी है हसन नसरला लिबनान के साथ साथ दूसरे अरब देशों में भी लोग प्रिया है इरान और अली खामनेई के साथ बहुत निकट के और विशेश संबन्द है हिजबुला को अमेरिका की ओर से आतनक्वादी संगटनों की सूची में शामिल किया गया है हिजबुला का मकसद इस्रेल की वरबादी है इस्रेल भी हिजबुला को हमास से ज़्यादा शक्तिशाली दुश्मन मानता है ये भी क्लियर है कि बिना हेजबुला के सफाय के या किसी शांती समझोते के इसरेल चेहन से नहीं जी पाएगा क्योंकि हेजबुला इसरेल के खिलाफ हमले करने से बाज नहीं आएगा हेजबुला के पास हथियारों का बहुत बड़ा भंडार है जिसमें ऐसी मिसाइले शामिल हैं जो इसरेली इलाकों में दूर तक हमला कर सकती है इसके पास हजारों प्रशिक्षित लड़ाके है इसरेल के मुताबिक हेजबुला के गरीब 45,000 लड़ाके हैं हेजबुला के पास 120,000 से 130,000 मिसाइले हैं इन में तमाम लंबी दूरी तक मार करने वाली भी शामिल है। इसके अलाबा हेज़बुल्ला के पास एंटी टैंक हतियार, मानो रहे द्रोन, एंटी शिप मिसाइले और हवाई रक्षा प्रणाली मौजूद है। जाहिर है इसरेल को घाजा से भी ज्यादा मुश्किल आएगी अगर हेज़बुल्ला के खिलाफ युद्ध का ऐलान किया तो, लेकिन मुश्किल है कि हेज़बुल्ला को रोकने के अलाबा इसरेल के पास दूसरा कोई विकल्प नहीं है। यही वज़ह है कि इसरेली प्रधान मंत्री वेनेमिन नेतनियाहु ने कह रखा है कि अगर हेज़बुल्ला इस विवाद में दूसरा मूर्चा खोलता है तो उसको और कल्पनी जबाब दिया जाएगा। इन सवालों का जवाब एक लाइन में नहीं मिलेगा क्योंकि पूरा अरब वॉर्ड ऐसे ही हेज़बुल्ला हमास और हूथी विद्रोहियों को इसरेल के खिलाफ उतारता रहा है। इसरेल के खिलाफ गोले और रॉकेट बरसाने वाले ये तीनों संगठन सिर्फ हतियार बंद संगठन नहीं हैं बलकि अरबों के इसरेल के खिलाफ विरोध का प्रतीक हैं। इरान खुले आम हिज़बुल्ला का समर्थन करता है। भूती विद्रोहियों का साथ देता है। हमास को हतियारों की सप्लाई करता है। लेहाजा ये बात तो बहुत साफ है कि इसरेल को फाइनली इरान से ही दो दो हांथ करना होगा। तब ही इसरेल को सुकुन मिलेगária। लेकिन ये भी ध्यान देने वाली बात है कि इरान अब सत्तर के दशक वाला इरान नहीं है उसके पास भी कहा जाता है कि पर्माणू बम है अब ध्यान दीजे कि हेज़बुल्ला के चक्कर में कैसे इरान और इस्रेल के बीच पर्माणू युद्ध छिड़ सकता है लेबनान और हेजबुल्ला चीफ अब भशन नसर अल्ला के पास लड़ाके हैं इरान का समर्थन है हथियार है लेकिन गोर करने वाली बात है कि पूरा लेबनान हेजबुल्ला के साथ नहीं है पूर युद्ध लेबनान के लिए विनाशकारी होगा और इसके लिए जनता का सम इसका कारण है कि लेबनान वर्षों से अधिक संकट का शिकार है। इसरेल से संगर्ष के बीच लेबनान के सैक्रों लोग अपने घरों के अंदर रहने या बेरूत के दूसरे शहरों की और भागने के लिए मजबूर हुए है। लेकिन हेजबुला इस तरह के पलायन से इसरेल के खिलाफ हमला बंद नहीं करने वाला। लेबनान और इसरेल के बीच के दुश्मनी भी नहीं नहीं है। हेजबुला इसके बदले इसरेली कैद में बंद अपने लड़ाकों को छोड़वाना चाहता था। लेकिन इस्रेल ने शर्ट मानने की जगह हेजबुला के नेता हसन नस्रला के घर पर बंबारी करके जबाब दिया। इसके बाद दूनों के बीट 34 दिनों तक युद्ध चला। इस जंग में 1100 लेबनानियों की मौत होई। जबकि 165 इस्रेली मारे गए थे। 7 अक्टूबर 2023 के हमले से पहले इस्रेल लेबनान बॉडर करीब करीब शान्ती रहा। कभी कभार लेबनान की दरब से इस्रेल में ड्रोन और रॉकेट से हमले होते रहे। जबकि इस्रेल ने 2007 से 2022 तक 22 हजार बार लेबनानी वायुसीमा का उल्लंधन किया है। इस्रेल ने पहले से ही क्लियर कर रखा है कि हमास के आतन की धर्ती के किसी भी कोने में छुपे होंगे, उनकी तलाश की जाएगी और उनका खत्मा किया जाएगा। अरूरी को बेरूत में घुज कर मारना इसी कड़ी में है। यही कारण है कि हमास के नेता कभी कतर, कभी ईराण, तो कभी लेबनान में ठेकाने बदल कर अपनी जान बचा रहे हैं। दूसरी तरफ इस्रेल की खुफ्या एजेंसी मोसाद में इन सारे नेताओं को ट्रैक करने के लिए अपनी टीमे लगा रखी है। कतर और इरान में हमास के नेताओं पर हमले से युद्ध पड़क सकता है। लिहाज़ा इस्रेल हमास के नेताओं के लिबनान जैसे देशों में आने का इंतजार करता है। ऐसा ही हमास के डिप्टी चीफ अरूर के साथ भी हुआ। जब तक कतर में था सुरक्षित था लेकिन इरान से होता हुआ जब लिबनान पहुचा तो ड्रोन हमले में मारा किया। इस्रेल का मैसेज लाउड एंड क्लियर है। कतर और इरान से अभी उलजना नहीं। हेजबॉल्ला, हमास और हूथी को शोड़ना नहीं। कबर के मताबिक पिछले 24 घंटे में इस्रेली सेना ने जमीन और आकाश से पूरे गाज़ा पर भयानक हमले किये हैं। इस्रेली हमलों में गाज़ा में 100 से ज्यादा फिलस्तीनियों की मौत हुया है जब की करीब 300 फिलस्तीनी गायल हो चुके है। बीते 24 गंटे के अंदर इस्रेल ने पूरी गाजा पट्टी में कोहराम बचा रखा है हाला कि हमास ने ये दावा भी किया है कि इस्रेली सेना को भारी नुकसान पिछले 24 गंटे में पहुचाया गया है अब ये लगबग तै हो चुका है कि साल 24 गाजा के लिए काल बन कर आ गया है भारी नुकसान जेलने के बाद इस्रेली सेना बुरी तरीके से वुखला गई है हम आज से इस वक्त मद्ध गाजा दक्षनी गाजा के खान यूनिस में इस्रेली सेना पर भीश्चन हमले शुरू कर दिया है गाजा काल साल दोहजार चौबिस गाजा युद को लगभग तीम महीने होने जा रही है लेकिन अभी तक इस्रेल की आईडिय अफ गाजा से हमास लड़ाकों का सफाया नहीं कर पाई है हाना के पिछले 36 गंटों में इस्रेली सेना ने हमास के लड़ाकों के साथ साथ 200 से ज़ादा फिलस्तीनियों को मार डाला है हैरानी की बात तो ये है कि इस्रेयली सेना पर पिशले दो हफ़तों से अचानक हमास के लड़ाकों ने उत्तरी घाजा और दक्षने घाजा में जबर्दस्थ हमले शुरू कर दिये हैं साल के आखिरे दिन 31 दिसम्बर 2023 को हमास की तरफ से जारी किये गए इस वीडियो को देखिए जिसमें हमास के लड़ाके इस्रेयल के टैंक पक्तर बंद लड़ाकों वाहनों पर बेहद पास से हमले कर रहे हैं हल्मिट पहन रहे हैं टैंक टैंकों का खबरस्तान गासा हमास का टैंकों पर हमला 31 दिसम्बर 2023 को हमास की तरफ से जारी इस वीडियो को देखिए जिसमें हमास लड़ाके बेहद करीब से इस्रेयली टैंक के उपरी हिस्से पर सीधा हमला कर रहे हैं हमास का दावा है कि ये हमला इस्रैली टैंकों पर दक्षनी गाजा के खान योनस में किया गया है। हमास का दावा है कि ये हमला 30 दिसंबर 2020 को इस्रैली टैंकों पर हुआ है। इस्रेयल के टैंकों पर शुन शुन कर हमले हो रहे हैं क्योंकि इस्रेयल का मर्खावा टैंक हमास और घाजा का काल बन चुका है इस्रेयल इनी टैंकों से अब तक 800 से जादा सुरंगे तबाह करने में मदद कर चुका है यही वज़े है कि अब हमास इस्रेल के टैंकों पर बेहद पास से हमले कर रहा है कई बार तो मुश्किल से 20-25 फिट की दूरी से हमास हमले कर रहा है हमास के रॉकेट इस्रेली टैंकों के हैच वाले यानि उपरी हिस्से पर सीथा हमला कर रहे है जिसकी वज़ा से टैंक बरबाद हो रहे हैं अब हमास की तरब से जारी ये वीडियो देखिए जिसमें हमास के लड़ा के घाजा में कबिस्तान बन शुके अमार्तों के पीछे से इस्रेली सेना पर हमला कर रहे हैं दावा किया जा रहा है कि इस हमले में कई इस्रेली सैनिकों की भी मौत होई है इसी तरह से हमास ने 28 दिसंबर 2023 को इस्रेली सेना पर मध्य घाजा में प्यूरिस शरनार्थी शिवर इलाके में इस्रेली सेना पर हमला किया है टैंक और पैदल सेना पर हमास इसी तरह से हमला कर रहा है दावा किया जा रहा है कि इस सिलाके में अभी भी इतनी जादा सुरंगे बची हैं जहां से अचानक हमास के लड़ाके हमले कर रहे हैं इसी तरह से हमास के लड़ाकों ने 27 दिसंबर 2023 को एक ही हमले में 12 से जादा इसरेली सेने को पुमारने का दावा किया है हमास का ये वीडियो किस जगह का है ये तो नहीं पता लेकिन वीडियो में इसरेली सेना पर हमास के लड़ाकों के हमले साफ देखे जा सकते हैं यही वज़े है कि इस्रैली सेना के मरतावा टैंक के उपर शील्ड लगाई जा रही है ताकि टैंकों को दबाह होने से बचाया जा सके। अब तक इस्रैल के 480 से जादा सैनिक मारे जा चुके हैं। इसकी सबसे बड़ी वज़े हमास की वो सुरंगे हैं जो अभी तक इस्रैल तबाह नहीं कर पाया है। हाला कि नेतन्याहू पिछले हबते घाजा पहुँच गया थे और उन्होंने इस्रैली सेना के कमांडर्स और सैनिकों के बीच काफी वक्त बिता है। नेतन्याहू ने साफ कह दिया है कि अब किसी भी कीमत पर घाजा युद्ध नहीं रुकेगा। चाहें भाले ही घाजा युद्ध लंबा चले। उन्निस लाग फिलिस्तिनी शरनार्थी बन चुके हैं। भूखे, प्यास, बीमारी और बमों के हमलों ने घाजा में फिलिस्तिनीों को साखशात नरक में पहुचा दिया है। जरा ये आंकडे देखिए। 7 अक्टूबर से अब तक घाजा में इसरेली सेना ने 22,000 से जादा हमले किये हैं। जिसकी वज़े से घाजा की 70 फीजदी इमारतें हंडर हो चुकी है। ये आंकडों के मताबिक पूरे घाजा पट्टी में 3,55,000 से जादा इमारतें तबाह और बरबाद हो चुकी हैं। जिसमें कोई रह नहीं सकता है। इसके अलाबा स्कूर, कॉलेज के 370 से जादा इमारतें पूरी तरह से इसरेली हमलों में जमीन में दफ़न हो चुकी हैं। जो इसरेल के खौफ़नाक हमलों का जंदा सबूत है। 7 अक्टूबर 2023 से अब तक घाजा पट्टी में इसरेली सेना ने हमास के ठिकानों पर जबरदस्थ हमले किये हैं। जिसकी वज़े से 230 से जादा मस्जिदें और पूजा घर घाजा पट्टी में तबाह और बरबाद हो चुकी हैं। घाजा में सबसे भीशन और दगनाक हमले इसरेल ने अस्पतालों पर भी किये हैं। क्योंकि इन ही अस्पतालों के नीचे हमास की दरजनों सुरंगें हमास का हैटवाटर और अड़े बने हुए थे। हमास इन ही अस्पतालों की आड़ में इसरेली सेना पर हमला कर रहा था। इसरेल ने ऐसे 36 में से 26 अस्पतालों को जबरदस्त बंबारी में तबाह कर डाला है। घाजा में रोटी के लिए लोग तरस रहे हैं। 20 से 30 लाक लोगों को रोटी नहीं मिल पा रही है। क्योंकि इसरेली सेना ने 11 बड़ी बेकरी तबाह कर डाली है। पूरे घाजा में 17 लाक से जादा फिलिस्तिनी शरुनार्थी मन चुके हैं। हालात ये हैं कि उतरी घाजा के 90 फीसदी जनता भाग गई है। अब तक के हांकणों के मताबिक कि कि सलाख आठ सो बाइस से जादा फिलिस्तिनी मारे जा चुके हैं। इन ही हालातों को देखकर हमास, हेजबुला और इरान अब इसरेल से आर पार की जंग का ऐलान कर चुके हैं लेकिन नेतन्याहू ने साफ चेतावनी दे दी है कि कोई जिन्दा नहीं बचेगा मतगत लकर्का वो येश अनू अनाइम बचमाइम अन्हों रहीं हम खबला हमास, अन्हों रोहीं एत्केम और अगिया लगें अन्हों ममशिकीं बमलगमा, मामीकीं इता लगिमा बड्रूम अर्चुअ और मकूमों अखरीं अन्हों अलगमीं अद असूफ बाज़त अत्कनोलोगीया मतकदमत बיותर उत्तरी घाज़ा पर इस्रैली वायू सेना के लड़ाकों विमानों ने हजारों बम गिराना शुरू कर दिया इस्रैल की कॉर्पेट बॉमिन ने देखते ही देखते उत्तरी घाज़ा में इमारतों को जमीन में दफन कर दिया यहां तक कि उत्तरी गाजा में इस्रैली सेना ने मरकावा टैंक से हमले शुरू कर दिये इस्रैली डिफेंस पूर्स की दीड़ मरकावा टैंक पर हमास के लड़ाकों ने भी जबरदस्ट पलटवार किया और कई दर्जंट्या लगभग नबवे दिन की जंग में तबा कर दिये हमास के लड़ाकों ने सुरंगों से निकल कर उत्तरी गाजा में हमले किये इस्रैली लगभग नबवे दिन की जंग में हमास के टॉप कमांडर्स को चुन-चुन कर मारा है अब तक 100 के करीब हमास के कमांडर मारे जा चुके हैं लेकिन जिस तरह से हमास घाजा में पलटवार कर रहा है उससे साफ हो चुका है कि साल 2024 घाजा के लिए बहुत विनाशक साबित होने जा रहा है अब बड़ी कबर आपको बता दें इरान ने काए कि वो किर्मान में हुए आतन की हमले का जवाब जल्दी देगा इरान ने इस हमले के लिए इसरेल और अमेरिका को दोश्टी ठेहराया है इस हमले की जम्यदारी आयस आयस ने लिए है किर्मान में आत्मगाती धमाके हुए थे जिसमें मरने वालों की तादाद एक क्यान में पहुंच चुकी है इरान ने का कि वो इस हमले के लिए जम्यदार ताकतों को छोड़ेगा नहीं तो आपको बता दें कि किस तरीके से किर्मान की ओर से ये पूरा बयान सामने है अब इरान ने अब तक जो भी धमकी दी उसे इसरेल और अमेरिका बहुत ज्यादा परेशान है यमन का मिलीशिया हूती अब इरान की इसी इरादे को पूरा करना चाहता है पूती विद्रोहियों ने अमेरिका से कह दिया है कि अगला हमला बहुत खतरनाक होगा वह अमेरिका कैसे बचेगा इसके लिए भारत के कमांडो ओपरेशन से बहुत कुछ सीख सकता है ये वो वीडियो है जिसे देखकर बाइडन हिम्मत जोटा सकते हैं ये वो वीडियो है जो अमेरिका का डर खत्म कर सकता है ये वो वीडियो है जिसे देखकर भारत पूरी दुनिया के सामने मिसाल बन गया है ये वो वीडियो है जिसे देखकर अमेरिका के मशूर सील कमांडो भारत के मार्कोस कमांडो से सीख सकते हैं देखिए कैसे भारतिय नेवी के कमांडो एक अगवा हुए जहाज की तरफ बढ़े कमांडो जहाज पर सबार होते हैं और चारों तरफ फैल जाते हैं एक एक कोने की तलाशी लिजाती है जहाज पर कज़ा करने वालों को ललकारा जाता है और फिर ऑपरेशन जीत लिया जाता है पूरी खबर ये है कि भारती नौसेना के मारकोस कमांडो ने सिर्फ दो घंटे के अंदर एक कारगो जहाज को मुसीबत से बचा लिया मारकोस यानी मरीन कमांडो इस फोर्स ने सोमालिया के समुद्री लुटेरों में दहशत पैदा कर दी भारत के इस कमांडो टीम ने ऐसा ओपरेशन चलाया कि समुद्री लुटेरे भाग खड़े हुए और कारगो जहाज पर बंधक बनाये गए 21 लोग छोड़ा लिये गए इस कमांडो ओपरेशन में भारती नौसेना ने उत्तरी अरब सागर में लाइबेरिया के जंडे वाले मर्चंट शिप एमवी लीला शिप को बचा कर दिखाया है इस कमांडो ऐक्शन में इंडियन नेवी के स्पेशल समुद्री कमांडो फोस मार्कोस पूरी दुनिया को बता रही है कि समंदर में दुश्मनों से कैसे लड़ा जाता है ये जान की बाजी लगाने जैसा है, दुश्मन की गोलियों का सामना करने जैसा है, भारत ने इस जहाज को बचाने के लिए पूरी ताकत लगा दी। लाइबेरिया के जंडे वाले मर्चंड शिप, M.V. लीला शिप को बचाने के लिए सिर्फ मार्कोस कमांडो ही तैनात नहीं किये गए, इसमें P-8I टोही विमान भी शामिल रहा, इसमें अमेरिका से ही खरीदा गया MQ-9B प्रेडेटर ड्रोन भी शामिल हुआ ओप्रेशन से पहले ओप्रेशन के दौरान जहाज पर बराबर नजर रखी गए और फिर जब भारत के मार्कोस के M.V. लीला जहाज पर चड़ाई की, तो जीत भारत की हो ज़िए इस जहाज के आसपास कहीं मतलब पांच-छे धाउज और फिशिंग बोर्ट्स होगे रहे थे तो उनका भी डिटेल्स होगे रिकॉर्ट किया गया तो इससे उनका confidence था कि pirate attack हुआ है और कोई जानकर ही नहीं था कि pirates on board है नहीं है इसके बारे में ज़्यादा information नहीं था क्योंकि crew स्रेडल के अंदर थे और उनको भी ज़्यादा information नहीं था तो इतने में हमने decide कि जैसे second PATI जाके इसको जो first PATI है उसको on the spot रिलीव करेगा और उसके बाद एक sea guardian भी जाएगा ताकि वो situation को monitor करे और video अगर हमें रिले कर सके सवाल है कि ऐसी हिम्मत अमेरिका क्यों नहीं दिखा पाया जो इस सुवक्त लाल सागर में मौजूद होने के बावजूद यमन के हूथी विद्रोहियों से घबराया हुआ है क्या अमेरिका के seal कमांडो भारत के मार्कोस कमांडो से कमजूर है क्योंकि यहां तो मार्कोस कमांडो ने दो घंटे में operation करके दिखाया है भारत ने हर technology और military power का इस्तिमाल करके समुद्री लोटेरों को डरा दिया भगा दिया अमेरिका तो खुद को super power कहता है आखिर उसका कहरिया हूथी विद्रोहियों को देखकर लाल सागर से क्यों भाग गया जब घाजा में इस्रेल की बंबारी चल रही है जब लिबनान बॉर्डर पर इस्रेल और हिजबुल्ला की टककर हो रही है तब हिंद महा सागर के एक पश्यमी कोने में इस सुवक्त तूफान मचा हुआ है हालात बहुत ज़्यादा खराब है और अब यहां युद्ध का ऐसा खत्रा है कि सवाल खड़े होने लगे है कि क्या अमेरिका यमन के हूथी विद्रोहियों से डर गया है यह सवाल इसलिए क्योंकि उसके फैसले तो यही साबित करते है इस वक्त अमेरिका को इश्या के तीन इलाकों में चैलेंज बिन रहा है इस वक्त हूथी विद्रोही लाल सागर में इसरेल से जुड़े जहाजों को टार्गिट बना रहा है इसलिए अमेरिका ने अपनी नौसेना लाल सागर में तैनात की हुई है यमन के हूथी विद्रोहियों ने कह दिया है कि जो भी लाल सागर में अमेरिका के साथ आएगा उस पर हमलाज जरूर होगा हूथी विधरोयों के टार्गेट दो हैं पहला है इसरैल और दूसरा है अमेरिका हूथी विधरोयों ने इसरैल के शिप को टार्गेट करना शुरू कर दिया है वो अमेरिका को भी अपना दुश्मन दू मानता है अमलियत इस्तिहदाफ लिसफेनत See Ma CGM Tej होती विद्रोही लगातार इस्रैल पर हमला कर रहे हैं वो क्रूस मिसायल भी फायर कर रहे हैं बैलेस्टिक मिसायल से भी इस्रैल के दक्षने इलाके पर अटाक कर रहे हैं साथ में इस्रैल और अमेरिका को लगातार धंकिया दे रहे हैं यमन के हूथी विद्रोहियों ने 15 देशों को ललका रहा है यानि हूथी विद्रोहियों ने 15 देशों से युद्ध लड़ने की तैयारी कर ली है इसमें अमेरिका और इस्ट्रेलिया है, कैनेडा है, बैरीन है, यूरोप के बेल्जियम, डेन्मा, जर्मनी, इटली, दनीदरलैंड, और ब्रिटन के अलावा न्यूजिलेंड है, जापान है, दक्षिर कोरिया है और सिंगपुर भी ये अमेरिका को जबाब है जिसने लाल सागर को हूथी प्रूफ बनाने के लिए आपरेशन प्रोस्पेरिटी गार्डियन के शुर्बात की है अमेरिका ने जब से इस मल्टी नैशनल फोर्स को बनाने की पहल की है वो हूथी विद्रोहियों के टार्गेट परा गया है और हैरत है कि अब तक वो उनको डराने में नाकाम रहा है हूथी विद्रोहियों ने कह दिया है कि वो अब इन देशों के जहाजों को टार्गेट बना सकता है और ऐसा वो लाल सागर में करेगा ऐसा वो आदेन की खाड़ी में करेगा ये वो देश हैं जो अमेरिका के उस गडबंधन का हिस्सा बन चुके हैं जो लाल सागर में हूथीवे द्रोहियों के हमले को नाकाम करना चाहते हैं और इसके लिए ये गडबंधन यमन पर हमला करने क भी धमकी दे रहा है दरसल अमेरिका को डर है कि लाल सागर में उसके जहाज डुबू दिये जाएंगे अमेरिका को डर है कि यमन के हूथी विद्रोहियों से उसका युद्ध शुरू हो चुका है अमेरिका को डर है कि अगर हूथी ने एंटी शिप मिसाइल मारी तो उसका कैरियर डूप जाएगा हूथी विद्रोहियों से इस्रेल के बाद अब अमेरिका को भी खत्रा बढ़ गया है हूथी विद्रोही दिखा चुके हैं कि वो जहाज पर कैसे कबजा करते हैं वो कैसे इस्रेल से जोड़े जहासों को टार्गेट कर रहे हैं ये हेलिकॉप्टर वाला ओपरेशन इसका सबूत है इस हेलिकॉप्टर के पिछले रैंप वाले दर्बाजे पर दो जंडे लगे हैं एक है यमन का जंडा और उसके नीचे है फिलिस्तीन का फ्लाग ये लाल सागर है दुनिया इसे रेड सी के नाम से जानती है देखिए रेड सी में क्या हुआ हेलिकॉप्टर किसी तरह जहाज की रफ्तार से रफ्तार मिला कर आगे बढ़ता है और इस शिप पर उस जगे पहुंचता है जहां ये जहाज पर उतर जाए लेकिन अचानक इस हेलिकॉप्टर से कमांडो निकलने शुरू हो जाते हैं जहाज पर हमला होता है और ये कमांडो जहाज पर कबजा करना शुरू कर देते हैं एक के 47 और बाकी हत्यारों से लैस ये कमांडो जहाज पर आगे बढ़ते हैं हेलिकॉप्टर फॉरन जहाद से ओड़ जाता है क्या हो रहा है किसी को नहीं मालए ये कमांडो जल्दी से जहाद के ब्रिज की तरफ बढ़ते हैं ब्रिज यानि वो जग़ जहाद से पानी के जहाद को कंट्रोल किया जाता है शिप के स्टाफ की तरफ राइफल थानी ये सबھی हमलावर जहाद के ब्रिज में दाखिल होते हैं और फिर टू एल्री ब्रिज फैसे ब्रिज पर कंट्रोल करने के बाद इन हमलावरों का कब्ज़ बाकि जहाद पर होने लगता है ऐसे हमलों को रोकने में अमेरिका और यॉर्प के देश नाकाम साबित हुएं अमेरिका सुपर पावर होने के बावजोद हूथी वे द्रोहियों का सामना नहीं कर पा रहा यमन के हूथी वे द्रोहियों जब किसी जहाज पर कबजा करते हैं या उस पर हमला करते हैं, तो उसे चारों तरफ से उनकी स्पीड वोट धेर लेती हैं, और फिर जहाज उनके कंट्रोल में आ जाता है, ऐसे में भारत के कमांडो आपरेशन को देखकर अमेरिका सीख सकता है, भारत ने बता दिया है कि जहाज पर कबजा हों तो कैसे लड़ा ज जहाजों या उसके लिए माल ले जा रहे कारगो शिप को टार्गेट कर रहे हैं, और अब उन्होंने अमेरिकी नौसेना के जहाजों पर हमला करने की कसम खाई हैं, फिलहाग, हूधी इसरेल से जुड़े जहाजों को निशाना बना रहे हैं, उन्होंने इसरेल से जुड़ दुनिया की सबसे हम शिपिंग लेन मिसर की स्वेज कैनाल से गुजरती है। यही है यमन के हूथी वे द्रोहियों का ठार्केट क्योंकि वो घाजा में बंबारी का बतला इसरेल के जहाजों को बना कर करना चाहते हैं और ऐसा उन्होंने करना शुरू भी कर दिया है। अमेरिका अपना डर खत्म कर सकता है। यह वीडियो देखकर अमेरिका के मशूर सील कमांडो भारत के मार्कोस कमांडो से ओपरेशन करना सीख सकते हैं। 1987 में बने मार्कोस बहुत ही तेजी से ओपरेशन करते हैं। इन्हें अमेरिका के नेवी सील्स की तरफ पर ही तैयार किया गया था। लेकिन हैरत की बात यह है कि आज यह ऐसे ऐसे ओपरेशन को अंजाम दे रहे हैं जो खुद अमेरिका लॉंच करने से घबराने लगा है। दरसल इस सुवक्त लाल सागर में बहुत आग है, इस सुवक्त लाल सागर के आसपास बहुत गुस्सा है, इस सुवक्त लाल सागर में वार जोन भड़कनी की कदार पर है। अगले 48 घंटों के अंदर लाल साकर, शमन और इस्रैल के बीच इतनी चिंगारी नज़र आ रही है कि पूरा पश्यमीशिया घाजा के बाद दूसरे युद्ध में डूप सकता है खाजा में चल रही जंग के बाद दुनिया में कारोबार के लिहाद से हालात कितने गंभीर हो चुके हैं इसका खत्रा सब महसूस करने लगे हैं इस्रैल ने दुनिया के प्लेशर के सामने जुकने से मना कर दिया है लहाजा अब हूथी विद्रोही जिनकी एरान से बेहत करीबी है उन्होंने इस्रैल के शिप को टार्गेट करने का फैसला किया है वो जानते हैं कि उनके करीब से कोज़ती शिपिंग ले दुनिया की लाइफ लाइन है और यहाँ पर हमला करने का मतलब इस्रैल और अमेरिका के गले पर हमला करने जैसा है देखा जाए तो अब लाल सागर में अमेरिका अकेला पढ़ गया है क्योंकि जब अमेरिका घबराया हुआ है तो बाकी छोटे देश कैसे हुथी वे द्रोहियों के एंटी शिप मिसाल का सामना करेंगे ये सभा अब बाईटन से पूछे जा रहे है अमेरिका ने जब से हुथी वे द्रोहियों को टर्गेट किया है उसके दस लड़ाके मार गिराए है तब से कहा जा रहा है कि खून खून हुआ लाल सागर नए वार्जोन में अब मचने वाला है महा बबंडर और बहुत बड़ी कबर आ रहे जमू कश्मी के शोपिया से या सुरक्षा बलो ने लेटेनिंट उमर पयाज की हत्या का बत्ता ले लिया है सुरक्षा बलो ने आतंकी बिलाल एहमद भट को एनकाउंटर में मार गिराया है सुरक्षा बलो को लंबे वक्त से आतंकी बिलाल की तलाश थी चोपिया के छोटी गाम में जैशत गर्द के छिपे होने की सुचना मिलने पर सुरक्षाबरों ने सर्च ऑपरेशन चलाया और मुटबेड में आतंकी बिलाल एहमद भट को मार गिराया है पीओके में आतंकीों का लॉंच पैड पहली बार कैमरे में कैद हुआ एलोसी के फास से ऐसी तस्वीरे मिली जिसमें पाकिस्तानी आतंकीों के लॉंच पैड देखे जा सकते हैं सेना दावा करती है कि एलोसी की दूसी तरफ जो गाउं हैं वहां के घरों को आतंकी लॉंच पैड के रूप में इस्तमाल कर रहे हैं इस एंकाउंटर में टर्रिस जो था उस इसका नाम बिलाल भड़ था था वो न्यूटरलाइज हुए लेफ्टिनेंट उमर फईयाज के हत्या का बदला सेना ने ले लिया है सेना के इस अपसर की 2017 में हत्या करने वाले आतंकी को सुरक्षा बलों ने ढेख कर दिया है इस तस्वीर को गोर से देख लीजे ये जम्मु कश्मीर में आतंक का बड़ा नाम था जिसे सुरक्षा बलों ने मार गिराया है नाम है बिलाल एहमद भड़ का आतंकी वारदात को अंजाम देना लशकरे तैयबा का दैशतगर आरो 2017 में लेटिनेंट उमर फईयाज के अपहरण और हत्या में शामिल होने का इस सातंकी के गुनाहों के लिस्ट बहुत लंबी है कैसे बिलाल एहमद भड़ घाटी में आतंक का पर्याय बना ये सब बताएंगे आपको लेकिन उससे पहले ये तज़वीर देखिए जगर जम्मू कश्मीर का शोपिया सुरक्षा भलों ने पूरे इलाखे को घेर दखा है दोनों तरफ से अंधाधोन फाइरिंग हो रही है सामने कुछ आतंकी छिपे हैं आतंकियों से निपटने के लिए जवान दबे पाउं आगे बढ़ रहे हैं लेकिन इसकी फ़नक आतंकी को लग गए और जवानों पर उसने फाइरिंग शुरू कर दी जबाब में सुरक्षा भलों ने ताबर तोड फाइरिंग शुरू कर दी कई घंटे तक चले ऑपरेशन के बाद सुरक्षा भलों ने आतंकी बिलाल एहमत भट को मार गिराया सुरक्षा भलों के लिए ये बड़ी काम्याबी है पोलिस को लंबे वक्त से इसकी तलाश थी जम्मू कश्मीर में सुरक्षा भलों का आतंकियों के खिलाफ ऑपरेशन जारी है पुंच और राजोरी में हुए एनकाउंटर के बाद सेक्योर्टी फोर्स कोई चांस नहीं लेना चाहते यही वज़े है कि इस सुवक्त घाटी में लगातार सेना का सर्च ऑपरेशन जारी है एक के बाद एक आतंकी का सेना सफाया कर रही है लेकिन असली टारगेट तो एलोसी के पार है ये तस्वीरें पुंच और रजोरी बेल्ट के दूसरे तरफ की है भारतीय सेना पुंच और रजोरी बेल्ट के दूसरी तरफ पाकिस्तान के कबजे वाले हिस्से में इन लॉंच पैड पर नजर रख रही है इन लॉंच पैड पर आतंक पातियों की गदिविथियां अचानक तेज हो गई है सेना ने हाल ही में लॉंच पैड से घुसपैड की एक बड़ी कोशिश को नाकाम किया था तभी से पाकिस्तान के कई लॉंच पैड भारतीय सेना के रेडार पर है पुंच में लॉसी के पार पीओके में आतंक्यों ने जो लॉंच पैड तैयार किये हैं उनमें नल्नी का इलाका है भिमबर का ठिकाना बहुत खदरनाक है पीओके में एक लॉंचिंग पैड बखबख में है पगसर में भी आतंक्यों की घुसपैट कराई जाती है P.O.K के पखुर्णी में भी अड़े हैं माध्याल से भी आतंक्वादी लॉंच किये जाते हैं LOC और P.O.K की इंटेलिजन्स से एक दम लेटिस्ट इन्फोमेशन मिली पाकिस्तान आतंक्यों को कई ग्रुप में तयार कर रहा है इसके लिए पाकिस्तान की ट्रेनिंग कैम्प कई क्लस्टर में अक्टिव हैं रिपोर्ट है कि पाकिस्तान की सेना ने सभी लॉंच पैड LOC के आसपास तयार कर दिये हैं जानकरी ये है कि लॉंच पैड लोसी से महज कुछ किलोमीटर की दूरी पर ही बनाए गए हैं ताकि आतंकियों को गुस्पैट में जादा वक्त न लगे सैना ने भी हर लॉंच पैड पर नजर बनाई हुई है यहां तक कि पाकिस्तान की घर गतिवीडियों को इंटेलिजनस अजनसिया भी लगातार ट्राक कर रही है एक्सक्लोसिव रिपोर्ट यह है कि पियोके में आतंकियों के कैम्प में कई मीटिंग हो रही है इस मीटिंग में पाकिस्तान की खोफिया एजनसी आईसाई के अपसरों का लगातार आना जाना है मीटिंग में कश्मीर के अंदर आतंकवादी हमलों को लेकर बात हो रही है और खुसपैट की कोशिश तेज करने पर फोकस किया जा रहा है इस वक्त पेशावर से बहावलपूर और मुझजफराबाद के अलग अलग ठिकानों पर मुझूद है यही नहीं पाकिस्तान की तरफ से इनको हर संभव मदद मिल रही है घुसपैट से पहले इन आतंकियों को मुझफराबाद और कोटली पहुंचा दिया जाता है आतंकियों के यह क्लस्टर मनशेरा में है, मुझफराबाद में है, कोटी में है और मुरीदके के साथ पहावलपूर में है मनशेरा पाकिस्तान में है और यहां बाला कोट, गड़ी हविबुला और पतरासी में टेरर कैम्प है मुजफराबाद पियोके में है और यहाँ चेला बंदी, सवाई नाला, मुसकरा अक्सा और दुलाई नाला में टेरर कैम्प है कोटली भी पियोके में है, गुलपुर, सेंसा, बराली और दुंगी में भी आतंतवादियों को ट्रेनिंग मिल रही है पुंच और रजोरी में हुए आतंकी हमले के पीछे ऐसे ही आतंकियों और उनकी मदद करने वालों का हाथ बताया जा रहा है जम्मु कश्मीर में इस स्वक्त आतंकी संगठन टियारफ काफी एक्टिव है, यानी दर रेजिस्टेंस फ्रंट इसका ये ग्रुप लंबे वक्त से जम्मु कश्मीर में आतंकी हमलों की प्लैनिंग कर रहा है नए अटैक में जो आतंकी शामिल रहे है, उनमें जैश से लेकर लशकर और हेस्बूल का कैडर एक्टिव रहा है पाकिस्तान की कमांडो दस्ते SSG को इस स्वक्त बड़ा मिशन दिया क्या है उनका काम है आतंकवादियों को घुसपैट कराना और उनके आतंकी दस्तों को LOC के पार कराने के साथ कवर फायर देना इसके लिए पाकिस्तान की बैट यानि बॉर्डर एक्शन टीम भी काम पर लगा दी गई है इस टीम में आतंकवादियों को अपने चीन से मंगाए गए हथियार और नाइट विजन डेवाइस भी दिये गए हैं ताकि रात में भी घुसपैट को मुम्किन किया जा सके भी कम पड़ती है LOC के उस पार के ये वही इलाके हैं जहां बिलों में चिपकर पाकिस्तान के देशतगर्दों की ठोलियां घुसपैट की ताक में रहती है एक तरह से पाकिस्तानी आर्मी बेनकाब हो गई है ये पुखता रिपोर्ट बताती है कि भारत के पास पाकिस्तान के प्लान की पूरी रिपोर्ट है ओंकारा से लेकर मुझफराबाद तर आतंकवाद के कारखानों की पूरी लिस्ट तयार हो रही है इस वक्त सेना के पास पाकिस्तान में टेरर इंफरस्ट्रक्चर और ISI के बैकप की पूरी रिपोर्ट है लशकर जैसे आतनकी संगटरों में लड़कों को कैसे भरती किया जाता है नौजवानों और बेरोजगारों को कैसे कॉंटेक्ट किया जाता है ISI और लशकर की मोडस अपरेंडाई क्या है भरती के बाद लड़कों को कहां भीजा जाता है कहां और किस तरह की ट्रेनिंग दी जाती है ट्रेनिंग कौन देता है माइंड वाश कैसे होता है और फिर हथ्यारों के साथ उन्हें किस रास्ते भारत भीजर जाता है